Two stars of masses m and 2m at a distance d rotate about their common center of mass in free space. The period of re- revolution is. देखो यार ये क्वेश्चन क्या कहना चाहता है कि आपके पास में दो मासेस हैं, तो 2m और एक m, और दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है d, और ये अपने centre of mass के इर्द गिर्द घूम रहे हैं। मतलब centre of mass हमको पता है कि यार जो भारी ऑब्जेक्ट होता है उसके पास में होता है, तो यहाँ से उसके centre of mass की डिस्टेंस आर वन मान ली और इससे डिस्टेंस कितना हो गया आर टू। तो अभी जो टू एम है ये तो आर टू रेडियस की ऑर्बिट में घूमेगा ऐसे, और माना कि we to speed से घूमेगा। और इसी तरह से अगर मैं जो पहला वाला मास है इसकी बात करता हूँ तो ये इसका सेंटर ये हो जाएगा और ये आर वन रेडियस के सर्किल में घूमेगा ऐसे, ठीक है। इसकी स्पीड we one हो गई, इसकी स्पीड we to हो गई। अब मेरे को उसका टाइम पीरियड बताना है, तो आप किसी भी एक को पिक कर लो। मान लीजिए मैं इस ग्रीन वाले को पिक कर लेता हूँ और उसके लिए सारी कहानी करता हूँ। देखो उस एम को ये टू एम अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा और सेंटर की तरफ एक फोर्स लगेगा जिसको सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं। अब हमें निकालना क्या है इसमें, time of revolution. तो स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो time is equal to distance upon speed. अब जो डिस्टेंस होगा इसका वो कितना होगा, टू पाई आर वन होगा जो एक पूरे चक्कर में काटेगा, और जो उसकी स्पीड होगी वो कितनी होगी, वी वन. तो एक तो मेरे को आर वन कैलकुलेट करना और एक वी वन कैलकुलेट करना। चलो सबसे पहले आर वन कैलकुलेट करते हैं। आपको पता है यार दो मासेस अगर होते हैं एम वन और एम टू और उनके बीच की डिस्टेंस आर होती है, तो centre of mass से अगर मेरे को उसका डिस्टेंस निकालना हो तो ये डिस्टेंस होता है M two upon M one plus M two into R. M two जो है वो टू एम है, ये आर है, and this is M plus two M, तभी हो गया two M R upon three M. ये आ गया मेरे पास में टू आर अपॉन थ्री, और उन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो मुझे क्वेश्चन में डी दी हुई है, तो मैंने इसको क्या लिख दिया, टू डी बाई थ्री लिख दिया। ये तो हो गया मेरे पास में आर वन। जो आर वन होगी वही इसके पाथ की क्या होगी, रेडियस होगी। अब सेंटर की तरफ जो फोर्स लगता है वो क्या होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स होता है। तो centripetal force, centripetal force is provided by gravitation force. यहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स ग्रेविटेशन फोर्स द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स देखो कितना हो जाएगा, M V square upon R one, M V square upon R. देखो एम तो उसका मास, ओके, इसकी स्पीड वी वन, और जो उसकी रेडियस है वो कितनी है आर वन, जो मैंने अभी टू डी बाई थ्री निकाली। ये बराबर ग्रेविटेशन का फोर्स, इस एम को कौन अट्रैक्ट कर रहा है इधर की तरफ, टू एम, तो ये जो फोर्स हो जाएगा ये हो जाएगा G M one into M two upon बीच की डिस्टेंस का स्क्वायर। मास से मास कट गया, एंड आर वन की वैल्यू पुट कर दो जो अभी निकाली थी ना, two D by three, and this is two G M upon D square. D से डी काट दो, थ्री को ऊपर ले जाओ, three V one square upon two is equals to two G M upon So dear student v one की वैल्यू आ गई, वी वन स्क्वायर की वैल्यू आ गई, इस दो को इधर ले गया तो four G M upon three D and v one की वैल्यू आ गई, इसका मैंने रूट लगा दिया। ओके, अब मेरे पास में वी वन आ चुका है, तो मेरे पास अब आर वन भी है। यहाँ पे टाइम पीरियड के फॉर्मूले में मैं आर वन की वैल्यू पुट कर दी जो कितनी है two D by three, and v one की वैल्यू पुट कर दी जो आई मेरे पास में four G M upon three D. एक बार फिर से चेक कर लेते हैं यही है क्या? ओके, बिल्कुल सही है। अब बस इसको रीअरेंज करना है ना, तो देखो इस टू पाई को तो टू पाई रहने दो आप, ओके, एंड ये इसको भी टू डी रहने दो। फोर का रूट करोगे तो कितना हो जाएगा टू, ये कितना हो जाएगा रूट जी एम। देखो इस रूट थ्री से थ्री को काटोगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे रूट थ्री, एंड इस रूट डी को ऊपर ले जाओ तो ये डी की पावर हाफ ऊपर चला गया। इस दो से मैं दो को काट सकता हूँ, तो ये देखो कैसी जो मेरी टर्म बनेगी वो ऐसी बन जाएगी two pi D into D की पावर हाफ और रूट थ्री जी एम। ये जो थ्री जी एम और डी अगर मैं इन सबको रूट के अंदर ले जाता हूँ, उस डी की पावर थ्री बाई टू को अंदर रूट के ले जाऊँगा तो डी क्यूब हो जाएगा, and this is three G M. This is the expression of time period. अगर आप ऑप्शन से मैच करते हैं तो you will get second answer. I think आपको आपके डाउट का सोल्यूशन मिला होगा। Thank you so much and God bless you.